हाँ दोस्तों, Rajwant Singh mohali, मेरे YouTube channel property Gurukul में आपका स्वागत है। और जो आज का टॉपिक है ये प्रॉपर्टी फ्रॉड 22 मैंने इसका नाम दिया है। और 22 से पहले मैं 21 जो वीडियोस हैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। <clears throat> सो ये 22 जो हमारा ये फ्रॉड केस है ये पंजाब के फाजिल्का ज़िले में हुआ है। किसी सेलर ने किसी बिल्डर को 131 कनाल ज़मीन बेची थी, जिसमें हमारे स्टैंडर्ड एकड़ 16 एकड़ और 3 कनाल ज़मीन बनती है। तो लोकल गवर्नमेंट से पास करवानी थी, लोकल गवर्नमेंट मतलब म्यूनसिपल कमेटी से पास करवानी थी। म्यूनसिपल कमेटी में जो पास करने का क्राइटेरिया उनका 35% वेस्टेज है और सेलेबल 65% है, जबकि गमाडा या और कोई डिपार्टमेंट जो पास करता है उसमें ये 35 की बजाय 40% वेस्टेज हो जाती है और जो सेलेबल है वो 60% रह जाती है। तो इन्होंने क्या करा, सेल डीड जो रजिस्ट्री करवा ली, 78 कनाल की रजिस्ट्री करवा ली, कोई दिक्कत नहीं। 78 कनाल में से उसके 65% के हिसाब से उस, उसका 76 कनाल के हिसाब से 65% पूरी होती थी, उसने 78 कनाल की रजिस्ट्री करवा ली। और जो 53 कनाल रह गई एज वेस्टर्स, वेस्टेज रहेगी, रिमेन्ड विद सेलर, वो सेलर के साथ रहेगी। सेलर के साथ रहने का मतलब है कि जो बिकने वाली ज़मीन थी वो बिल्डर ने अपने नाम पे करवा ली, और जो सड़कों में, नालियों में, पार्कों में, स्कूल में, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट में, पानी की टंकी में जो ज़मीन जानी थी वो पार्टी के नाम पे रहेगी। अब सौदा करा था तकरीबन कहते सवा करोड़ के आसपास एकड़ के, लेकिन जब वो 78 कनाल ज़मीन अपने नाम पे करवा गया और 78 कनाल ज़मीन की ही आगे उसने रजिस्ट्री करवा दी, तो ये बाकी जो बची उसके पास वेस्टेज में बच गई, तो वो उसने अपने रजिस्ट्री करवाने से मना कर दिया। कि मना इसलिए कर दिया कि जो 35% बची है वो कंसेंट लेटर में उन्होंने लिख के दिया कि हम प्रॉपर्टी ये डेवलप कर रहे हैं, कॉलोनी डेवलप कर रहे हैं, उसके हिसाब से हम इसमें जिम्मेवार हैं। तो दूसरी गलती उन्होंने क्या करी, जो उनका जो एग्रीमेंट टू सेल था, एग्रीमेंट टू सेल तो 131 कनाल का हुआ, लेकिन उसमें गलती क्या करी, एग्रीमेंट टू सेल पे सेलर के साइन हो गए हैं, परचेज़र के साइन नहीं हुए। परचेज़र के साइन ना होने की वजह से वो मुकर गया कि मैंने तो एक सौ अठहत्तर कनाल एक सौ इकतीस कनाल ज़मीन ही नहीं ली, ज़मीन ही 78 कनाल का मैंने सौदा किया और एक 78 कनाल के मैंने पैसे आपको दे दिए।
तो वो अब इसमें क्या धांधली क्या हुई है, इसमें जो गड़बड़ हुई है, गड़बड़ ये हुई है कि जब एग्रीमेंट साइन हुआ तो जिस बंदे ने एग्रीमेंट सेलर से साइन करवा दिया और आगे परचेज़र के पास जाके साइन करवाने थे उसके, हो सकता है वो मौके पे ना हो, हो सकता है गाँव की वजह में वहाँ लाइट ना हो या मतलब वो फोटो स्टेट की मशीन ना हो, इस वजह से कोई रह गया हो, उसने बोल दिया हो कि चलो मैं इसकी जो फ़ोटो कॉपी करवा के आपको दे देता हूँ। एग्रीमेंट की फ़ोटो कॉपी दे दी, लेकिन अपने साइन करके फ़ोटो कॉपी नहीं दी, अपने साइन करके फ़ोटो कॉपी नहीं दी। तो अभी वो कह रहा है कि मैंने तो इतनी ज़मीन ही आपसे ली थी और ये ज़मीन तो आपने ही थर्टी जो तिरपन तिरपन कनाल है, ये आपने ही उसमें गलियों ना, गलियों नालियों रास्ते में पार्कों में ये छोड़नी थी। तो अब उनमें जो दोनों में दोनों की बातों में फ़र्क आ रहा है, उसके हिसाब से परचेजर जो सेलर है वो कह रहा है कि मेरे साथ छः या सात करोड़ रुपए का ही धोखा हुआ है, छः सात करोड़ रुपए मेरे को और मिलना चाहिए, तो और मिलना चाहिए। लेकिन वो सेलर कह रहा है, जो परचेजर है वो कह रहा है कि मैंने तो जितने पैसे आपको देने थे दे दिए। अब मैटर कोर्ट में चला गया, कोर्ट में जाके भी यही साबित हुआ है, और यही मतलब वो उसने प्ली ली है कि सर मेरा मैंने ज़मीन ज़रूर खरीदी है, लेकिन ज़मीन खरीदने पर मैंने एग्रीमेंट नहीं किया, मैंने जबानी जबानी इनके साथ ज़मीन का सौदा किया था। तो ज़मीन का जितना सौदा मैंने किया था उसके हिसाब से मैं पेमेंट दे चुका हूँ, और ये थर्टी फाइव परसेंट है जो तो जिसकी तिरपन कनाल बनती है, तो ये ज़मीन इन्होंने छोड़नी थी जो हमारी ज़बानी कमिटमेंट हुई है। अब मैं आपको इस वीडियो के राही ये समझाना चाहता हूँ कि भाई कोई भी एग्रीमेंट करते हो, ये करोड़ों रुपए का एग्रीमेंट है, मतलब सोलह एकड़ ज़मीन है, तकरीबन सवा डेढ़ करोड़ के बीच में रेट था, और वो एग्रीमेंट कर लिया, एग्रीमेंट पे जो परचेज़र के साइन नहीं करवाए, साइन ना करवाने की वजह से ये पंगा पड़ गया उसमें, उसमें पंगा पड़ गया। पंगा पड़ने का मतलब पाँच छः करोड़ रुपए का लॉस हो गया, प्लस जो भागदौड़ हो रही है उनकी, कोर्ट में जा रहे हैं, कहीं पुलिस में जा रहे हैं, कहीं और जा रहे हैं, वो अलग। मैं आपको इस वीडियो के राही यही समझाना चाहता हूँ कि कोई भी डील फाइनल करने से पहले आप हर एंगल से इसको देख लो, हर कागज़ लो। मैं अपनी ट्रेनिंग क्लासेस में भी यही पढ़ाता हूँ कि भाई जब आप एज ए परचेज़र बात करते हो तो आपकी ये ड्यूटी है, और यदि आप एज ए सेलर काम करते हो तो उसकी ये ड्यूटी है। एज ए परचेज़र मैं कहता हूँ जितने भी डॉक्यूमेंट आप लेते हो उनकी मालकी के डॉक्यूमेंट हैं या कोई किसी तरह का डॉक्यूमेंट है, उसकी फ़ोटो कॉपी के ऊपर जो सेलर है उसके साइन जरूर करवा लो ताकि ऑथेंटिकेशन रहे। अब इस पर यदि वो रहता एग्रीमेंट पे उसके साइन होते तो हंड्रेड परसेंट वो मुकर नहीं सकता था। तो अब ये रेरा में में केस है। रेरा के रेरा के मुताबिक जो मेरी समझ है उसके मुताबिक ये है कि जो बिल्डर ने कॉलोनी वहाँ डेवलप की है, कॉलोनी बनाई है, उसको ये सारी प्रॉपर्टी लेके अपने नाम पे करवा के डेवलप करके कंप्लीशन लेके तब वो उसकी सेल कर सकता था। लेकिन पता नहीं उसने कैसे मैनेज किया, कैसे नहीं किया, या क्या कोई नई गवर्नमेंट की नोटिफिकेशन आ गई है, उसने मैनेज कर गया। और मैनेज करने के बाद अठहत्तर कनाल ज़मीन की रजिस्ट्री करवाने के बाद तिरपन कनाल मालिकों के नाम पे छोड़ के अब उनकी किश्ती कश्ती है जो मंझधार में ही फंस गई है सेलर्स की। तो अब यही एक मैसेज है कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी डील करने से पहले कोई भी डॉक्यूमेंट हर एंगल से देख के, विचार के, आपको नहीं पता, किसी दोस्त की सलाह लेके, किसी वकील की सलाह लेके, किसी प्रॉपर्टी के जानकार की सलाह लेके ये काम करो। विश्वास में आके काम मत करो, ताकि आपका जो पैसा है वो भी ना जाए और आपकी मानसिक शांति शांति है जो वो भी ना जाए। तो दोस्तों, जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, आपका क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें।